हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे dp Ray chaudhri के बारे में। पिछली क्लास में आप लोगों को Ram Kinker Baij के बारे में बताया गया था। दोनों कलाकार आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में ज़रूर पूछा जाएगा, या तो फिर इनकी कोई मूर्तियाँ पूछी जा सकती हैं या फिर इनके बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो पूछे जा सकते हैं। तो दोनों कलाकार आपको अच्छे से कंप्लीट करने हैं। और पिछली वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी हो तो जाकर देख लीजिए। बाकी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्तों एक महत्वपूर्ण बात, आप सबकी सहायता करने के उद्देश्य से मैंने टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन कर लें। अगर आपके कोई क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप हमसे वहां पर पूछ सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। तो चलिए फिर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। dp Ray chaudhri, इनका पूरा नाम है Devi Prasad Ray chaudhri. समय है इनका अठारह सौ निन्यानवे से अठारह उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे में और उनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में। देखिए, यहाँ पर आप लोगों को dp Ray chaudhri से संबंधित केवल वही पॉइंट्स बताए जाएंगे जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। बाकी अगर आप इनके बारे में डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो डिटेल वीडियो भी चैनल पर अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हैं। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी को ताजहाट गांव बांग्लादेश में। कब हुआ था? अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी को। कहाँ हुआ था? ताजहाट गांव बांग्लादेश में। एक चीज़ पर और आप लोग गौर करिए, पहले बांग्लादेश तो था नहीं, बांग्लादेश का गठन तो बाद में हुआ है। तो ये जो आपका गांव है ताजहाट, ये कहाँ पड़ता था? भारत के ही एरिया में। और भारत के किस एरिया में? तो पश्चिम बंगाल वाले। तो अगर आपके ऑप्शन में बांग्लादेश ना आए, पश्चिम बंगाल लिखा हो, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, पश्चिम बंगाल को सही करना है। शिक्षा इन्होंने कहाँ से ली? कलकत्ता कला विद्यालय से। और वहाँ पर शिक्षक कौन थे? अवनींद्र नाथ टैगोर। तो अवनींद्र नाथ टैगोर से इन्होंने शिक्षा ली, कहाँ से? कलकत्ता कला विद्यालय से। इन्होंने इटालियन चित्रकार बायस से पश्चिमी चित्रण तकनीक यानी तैल चित्रकारी सीखी। बायस से इन्होंने तैल चित्रकारी सीखी। इन्होंने मूर्तिकला शिल्पकला का अध्ययन हिरणमय राय चौधरी से लिया। मूर्तिकला किससे सीखी? हिरणमय राय चौधरी से। और तैल चित्रकारी बायस से। उन्नीस सौ उनतीस में ये मद्रास कला विद्यालय के अधीक्षक बनाए गए और बाद में यहाँ पर प्रथम भारतीय प्रिंसिपल भी बने। उन्नीस सौ उनतीस में ये मद्रास कला विद्यालय के क्या बने? अधीक्षक बने। फिर यहाँ पर प्रथम भारतीय प्रिंसिपल भी बने। यानी मद्रास कला विद्यालय के पहले भारतीय प्रिंसिपल कौन थे? तो आपके dp Ray chaudhri.
फिर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में ये ललित कला अकादमी नई दिल्ली के प्रथम अध्यक्ष चुने गए। महत्वपूर्ण पॉइंट है, ललित कला अकादमी के पहले अध्यक्ष कौन थे? dp Ray chaudhri. और कब चुने गए, समय क्या है? तो उन्नीस सौ चौवन। फिर उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया। इन्हें पद्म भूषण कब मिला? उन्नीस सौ अट्ठावन में। ये सारे पॉइंट्स आपके महत्वपूर्ण हैं। अगला है, ये प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। ये प्रमुख रूप से क्या थे? मूर्तिकार थे। फिर आगे देखिए, साम्यवादी होने के कारण निम्न वर्ग के संघर्षपूर्ण जीवन तथा मजदूर वर्ग ने इनकी कला को प्रेरित किया, जिसका श्रेष्ठ उदाहरण है श्रम की विजय। श्रम की विजय इनकी जो मूर्ति है ये महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। श्रम की विजय किसकी मूर्ति है? तो dp Ray chaudhri की। यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है, ध्यान रखिएगा इस मूर्ति को। अगला पॉइंट है, इन्होंने मूर्तियों में मांसपेशियों पर विशेष ध्यान दिया है। मूर्तियों में इन्होंने मांसपेशियों पर विशेष ध्यान दिया है, ध्यान रखिएगा। इन्होंने गहरे रंगों का प्रयोग अधिक किया है। चित्रों में इन्होंने गहरे रंगों का इस्तेमाल अधिक किया है। चित्रकला में इन्होंने तैल माध्यम का अधिक प्रयोग किया है। तैल माध्यम का इन्होंने अधिक प्रयोग किया है। जैसे जल माध्यम होते हैं, वॉश होता है, टेम्परा होता है, बहुत सारे होते हैं, तो इन्होंने तैल माध्यम का अधिक इस्तेमाल किया है। आगे देखिए, मूर्ति शिल्पों के लिए इनका प्रिय माध्यम कांसा रहा है। ध्यान रखिएगा, इन्होंने मूर्तियों में प्रमुख रूप से कांसा इस्तेमाल किया है। मूर्ति निर्माण में इन्होंने प्रमुख रूप से कांसा इस्तेमाल किया है और इसके अतिरिक्त इन्होंने सीमेंट, प्लास्टर व मिट्टी से भी मूर्तियां बनाई हैं, लेकिन इनका प्रमुख माध्यम क्या रहा है? कांसा, यानी कि ब्रॉन्ज। हिंदी में कांसा, इंग्लिश में ब्रॉन्ज। dp Ray chaudhri के दृश्य चित्रों पर रेम्ब्रा व टिशियन का प्रभाव है। dp Ray chaudhri के दृश्य चित्रों पर रेम्ब्रा और टिशियन का प्रभाव है। dp Ray chaudhri के अनुसार कला किसी के बाप की बपौती नहीं है। यहाँ पर कला है, ये कल हो गया है। कला किसी के बाप की बपौती नहीं है, इसे कोई भी धारण कर सकता है, ये इनका कथन है। तो अगर मान लिया आ जाए ये कथन दिया हो, कला किसी के बाप की बपौती नहीं है, इसे कोई भी धारण कर सकता है, ये किसने कहा? चार विकल्प दिए होंगे, तो कौन सही होगा? dp Ray chaudhri. इनके चित्रण का प्रमुख विषय महिला रही है। इनके चित्रण का प्रमुख विषय क्या रहा है? तो प्रमुख विषय रही है महिला। मूर्तिकला और चित्रकला के साथ ही पोर्ट्रेट पेंटिंग, जल रंग, पैनल पेंटिंग, वॉश पेंटिंग तथा जापानी ढंग से सिल्क पर चित्रांकन में भी इन्होंने सफल प्रयोग किए हैं। ध्यान रखना आपको ये है कि ये प्रमुख रूप से मूर्तिकार थे। बस इसके अतिरिक्त प्रख्यात शिकारी एवं पहलवान भी थे। तो ये शिकारी भी थे और ये पहलवान भी थे। तो सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं इनके प्रमुख चित्र, इन्होंने कौन-कौन से चित्र बनाए, तो कुछ महत्वपूर्ण चित्र हैं वो आपको यहाँ पर बताए जा रहे हैं। पहला है आंधी के पश्चात, जिसका दूसरा नाम है तूफान के बाद। फिर निर्वाण, दुर्गा पूजा शोभा यात्रा। अब ये पश्चिम बंगाल के थे तो वहाँ पर दुर्गा पूजा ये जो है बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है, तो इन्होंने दुर्गा पूजा की जो शोभा यात्रा निकाली जाती है उसका भी अंकन किया है। हरा और स्वर्ण, महल की गुड़िया, कमल सरोवर, तिब्बती बालिका, नेपाली लड़की और भूटिया औरत, भूटिया यानी कि भूटानी औरत, भूटान की, मुसाफिर और लेपचा कुमारी। तो ये हो गए इनके चित्र। आगे आती हैं इनकी प्रमुख मूर्तियां, इन्होंने कौन-कौन सी मूर्तियां बनाई हैं। मूर्तियों पर आप लोग थोड़ा विशेष ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये मूर्तिकार थे तो इनकी महत्वपूर्ण जो मूर्तियां हैं वो आपकी पूछी जा सकती हैं। पहली है श्रम की विजय, इंपॉर्टेंट है। इसका दूसरा नाम है मजदूरों का विजय उल्लास। और ये आपकी मूर्ति कांसे से भी बनाई गई है और सीमेंट से भी बनाई गई है। तो कांसे वाला इधर समय लिखा हुआ है, समय है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में कांसे से इन्होंने बनाई, माध्यम दिया है कांसा और स्थित कहाँ है, चेन्नई में। कांसे वाली चेन्नई में स्थित है। दूसरी इनकी है सीमेंट वाली, इसका समय है उन्नीस सौ चौवन, माध्यम है सीमेंट और ये कहाँ रखी है, एन जी एम ए में। तो इस चीज़ का आपको ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है, इतना ध्यान रखिए कि श्रम की विजय मूर्ति किसकी है, तो आपकी dp Ray chaudhri की, और इसका दूसरा नाम है मजदूरों का विजय उल्लास। ठीक है, दोनों मूर्ति शिल्पों में चार चार मूर्तियां हैं और ये जो मूर्ति है श्रम की विजय, इसमें कितनी आकृतियां हैं, तो चार आकृतियां बनी हैं। आगे देखिए, ये है श्रम की विजय, जो आपको मूर्ति अभी पढ़ाई गई है वो ये है। आगे देखिए, फिर अगली इनकी मूर्ति है शहीद स्मारक, ये कांसे से बनी है और इसमें सात आकृतियां हैं। ये देखिए यहाँ पर, ये है आपकी शहीद स्मारक। फिर अगली मूर्ति है दांडी मार्च, भूख का शिकार, सड़क बनाने वाले जब जाड़ा आता है। तो ये हो गई इनकी प्रमुख मूर्तियां। मूर्तियों पर विशेष ध्यान दीजिएगा और सभी मूर्तियां आप लोग याद कर लीजिएगा, कोई भी पूछी जा सकती है। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त हुई। अगली वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Ram Kumar वर्मा के बारे में। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।